इहाँ आपके गाउं ही टेड़ा में जिकड़ी वजनों का रगा रंकार क्रम चल रहा है जिसके ओडियो वीडियो रिकॉर्डिंग करता जेसवाल दीजे सांड पठूमर से और जो पैड़ पर मीठी मीठी जनकाते रहे है हमारे बड़े भाई प्रेम सिंग अलबर से और डोलक पर संगती कर रहे है हमारे बड़े भाई रामबीन तूफाना निस्वाना से और आपके सामने आपका छोटा सा बालक आई खुचाल सीन सिंसिनवार सहराई से दीजिये जिकड़ी का एक और भुमों का हाजी हाँ साथ हाजी हमें कोई भी सुनकाम करने से पहले माता पिता एवाम गुरू और भगवान की बंदना करनी चाहिए किसी कभी ने अपनी कलम को ठाया और दो लाइनों के अंदर क्या जवाब दिया कैसरी गुरू पद मस्कक धरून और देव घ्यान बरदान करेन रजन जो प्रपा हो एक्रविद कल्जान एक पार जोन से जैकार लगाएंगे बोल भुलिया भाबा की और भबानी के मात जम से क्या बताया धरती धरती दुलहन सी सजती मोहन की मोहन की मुरलिया बजती यहों नीरा संकत सहती इस देश में कता बहती और यह दोस्तान हमारा तन मन है और यहां तासी और ब्रता बन है और यह दोस्ता बन है जाज प्रम्टर में काड़ी धर प्रम्टर करी इस देश्ड़ प्रमटर करी देश्न अरे पन्ना जैसी नारी बे देखा लहू बहाती अरे पन्ना जैसी नारी बे देखा लहू बहाती अरो माथरियाने तिली के भाट कद आए दई अरे माथरियाने तिली के भाट कद आए दई यहां शेतक सरफट करता सीमा पेल हूब करना यहां शेतक सरफट करता सीमा पेल खुरता यह दो गुनार निमरातन मन है हाजी मेरा पिर्सन उस समय का ये बाचों पांडव छटमी द्रोक्ती शारा परस का पनमास्वतित कर रहे है एक दिन पांडव बन में सिकार खेलने के लिए चले जाते हैं और पीछे से मौका पाकर पापी जैदरत कुटिया पर आ जाता है और जैसे ही द्रोक्ती को देखा तो अर्थ में जवाब दिया के देख्यो रूप नार को नपने के देख्यो रूप नार को नपने और चमकत चंद हुजा रही है के तो इंद्र परी कोई आई के देवन की सो पहुचा भूप पासवाल आके सो पहुचा भूप पासवाल आके और ऐसी गिरा सुनाई और तुपवन कह दे और जड़के बाद जमचाग क्या बताया अरे अवाई माई सांच पती तेरे और अपाच सर मलाई तो कूँ और क्यों पाराई काष्ट महाल अरीब पाई देले कापो अरे एक तरी के निला लाले आए गयो अरे तरी के निला लाला आए गयो काल अरे अज्याई और क्यों तके पाई नार अरे सामनाई को पूँ लेकिन तो के सेंदर बताया अरे परित्रिया से नेहे लगाई के अरे परित्रिया से नेहे लगाई के कोई ना सुत पेशो अरो रावर जैसो यो धायाने जरा मूड थे अरे नार अहिल्या के जक्कर में अरे नार अहिल्या के जक्कर में इंद्र जेवता बोहो अरो हरी करेना लवको फिर भूण पकर के रो मूल पकर के रो वर्या मूल पकर के रो अर्थ में बताया का पांच पतीन की नारी है के और बन बन भीच भटक रही है करिया और राज महल में चलके इनसे कहा अटक रही है सो रथ में बैठ संग चल मेरे सो रथ में बैठ संग चल मेरे और दोष्ट का हयो मानी और तुलपन जा मेरी और चोप के बाद दिम से आगे क्या बताया अरे जे द्रत की और सुन के बानी और कचूपी छेपु अट गईरान और कचूपी छेपु अट गईरान अरे रानी कहे अरे रानी कहे सुखी है चोला लवते गिर्यों है कजब को बोला अरे रानी कहे अट गिर्यों है कजब को बोला हाजी समय कबाब अब सुनेंगे एक चेटा सा गाना मेरा गाना अब समय का है जिस समय सरवण कुमार अपनी माता पिताओं के लिए जलनेने के लिए जाता है तो राजा दसरात उसमें बांड बार देता है और वो सरवण कुमार जमीन पर गिर जाता है और रो रो कर कि क्या कहने लगता है परे सहु में पेरो की जिन्दगी से बड़ा तंग दिल है मेरा शेवसी इसमें बड़ी बेवसी हैं मगर क्या करू में ये गम का वहाना इसे कहू में अरे का मर में लटके मेरे फिता और माता अरे का मर में लटके मेरे फिता और माता हतम हो चला मेरा दुनिया से लाता हतम हो चला मेरा दुनिया से लाता तमना ये मेरी अरे तमना ये मेरी मेरे दिल में रहे गई मुझे जिन्दगी दोका अध पर्म दे गई अरे मानूम होता तो बे नहीं घर से लाता मानूम होता तो बे नहीं घर से लाता हतम हो चला मेरा दुनिया से लाता और दूत कंत्रा में क्या बताया इधर मरे रहा हूँ क्या कहने लगा सरवार खुमार अरे इधर मरे रहा हूँ उधर वो मरेंगे इधर मरे रहा हूँ उधर वो मरेंगे मेरे ही कारण कैसे कसा ले सही के और क्या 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 लिखा है मेरे भाग्या में विधाता क्या क्या लिखा है मेरे भाग्या में विधाता अक्यमों हो चला मेरा दुन्या मेरा और अंतिम बंद में क्या बताया सेवा अब निरंजन के कुछे भी नहीं है कोपाले क्रिस्ना सर्वण मुख से कही है अरे सुना राम का नाम राजिन्रया का सुना राम का नाम राजिन्रया का आतम हो चला मेरा दुन्या से आता सम्मे पूरो हे गयो करिया सिम्मे जाता हे गयो करिया कोई पुचा सिम्यों करक भोला बार करो नाया पुचा सिम्यों करक भोला नाया कर देखिए कर देखिए अरे